उसके बाद है फ्लोडिंग। फ्लोडिंग जो हम लोगों ने आगे देखा कि सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन, उसका एकदम ऑपोजिट साइड का है। जिस पर्सन को जिस स्पेसिफिक सिचुएशन, इवेंट या ऑब्जेक्ट से डर है वो डायरेक्ट ही उसके सामने रख देना है। मीन्स यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक यूज़ नहीं होगी, ना ही ग्रेडिंग एक्सपोजर यूज़ होगा। यहाँ पे जैसे कि अगर इंसान को छिपकली से डर लगता है तो उसके सामने छिपकली ला देनी है, या फिर जहाँ पे छिपकली है उसको उस रूम में एंटर कर देना है। तो इससे क्या होता है कि उसका जो डर है वो धीरे-धीरे कम होता है, उसको लेके जो एंजाइटी होती है वो धीरे-धीरे कम होती है, या तो फिर वो छिपकली को लेके उसके अंदर जो एक बिलीफ वो भी धीरे-धीरे गलत प्रूव होती है। स्टार्टिंग में जब थेरापिस्ट क्लाइंट पे ये टेक्निक यूज़ करता है तब क्लाइंट डिसाइड करता है कि उसको कितने टाइम तक उस ऑब्जेक्ट के सामने रखना है, मतलब कितने टाइम तक उसको फेस करवाना है। वो सीवियरिटी पे जाता है कि पेशेंट की सीवियरिटी कितनी है और उस बेस पे वो ड्यूरेशन डिसाइड होता है। और स्टार्टिंग में जैसे कि दो मिनट रखा, उसके बाद तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट, उसी तरह धीरे धीरे थेरापी में उसका जो उस ऑब्जेक्ट को लेके फेस करने का जो टाइम है, मतलब फ्लोडिंग हम जो बोल रहे हैं, वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। और जैसे जैसे उसका टाइम ड्यूरेशन बढ़ता जाएगा उसी तरह उसकी जो एंजाइटी है उस स्पेसिफिक सिचुएशन को लेके वो धीरे धीरे कम होती जाएगी। ये जो फ्लोडिंग टेक्निक है वो हार्ट डिजीज़ रिलेटेड या तो फिर जो लोग नाजुक होते हैं उनके साथ यूज़ नहीं की जाती है। और दूसरी बात कि जो ये फ्लोडिंग टेक्निक है उसमें क्लाइंट ड्रॉप आउट होने का चांसेस बढ़ जाता है। ड्रॉप आउट होने का चांस इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि इसमें पेशेंट को आप डायरेक्टली उसको बिना बताए जिस चीज़ से उसको एंजाइटी है वो उसके सामने रख देते हो, तो हो सकता है next time patient drop out हो और वो सेशन के लिए ना भी आए। तो ये फ्लोडिंग टेक्निक थी। उसके बाद है असर्टिवनेस ट्रेनिंग। असर्टिवनेस ट्रेनिंग का मेन पर्पस ये है कि जो पेशेंट है वो खुद अपने लिए एक स्टैंड ले, बट साथ में उसको ये भी ध्यान में रखना होता है कि सामने वाले व्यक्ति के इमोशन को ठेस नहीं पहुंचानी होती। उसके जो इमोशन है या फिर उसके जो ओपिनियन है या फिर जो उसकी नीड्स है उससे रिस्पेक्ट देनी होती है। असर्टिवनेस ट्रेनिंग अगर हम दूसरी तरीके से समझें तो असर्टिवनेस ट्रेनिंग मीन्स कि पर्सन को खुद के लिए एक स्टैंड लेना होता है, उसमें उसके राइट्स क्या है, फीलिंग, इमोशन या फिर जो बिलीफ है वो जब भी एक्सप्रेस करे तो एक डायरेक्ट वे में ऑनेस्ट तरीके से प्रेजेंट करना होता है। साथ साथ में उसको दूसरे की फीलिंग की, दूसरे का थॉट या फिर दूसरे की बिलीफ है उसकी भी रिस्पेक्ट करनी होती है। यहाँ पे हम दो टाइप के असर्टिवनेस के बारे में बातचीत करते हैं। पहला है पैसिव और दूसरा है अग्रेसिव। पैसिव मतलब जो व्यक्ति खुद की फीलिंग, राइट्स, इमोशन या बिलीफ को जो एक्सप्रेस कर रहा है वो ऑनेस्ट तरीके से नहीं कर पाता है। और पैसिव असर्टिवनेस वाले बाद में ये सोचते हैं कि मेरी जो फीलिंग है वो मैटर नहीं कर रही है, आपकी फीलिंग इम्पोर्टेंट है, उसके बाद जो मेरे थॉट है वो कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, आपके थॉट इम्पोर्टेंट है। उसी तरह से वो खुद बाद में अजम्पशन करना स्टार्ट कर देता है। और पैसिव असर्टिवनेस में उसके बिहेवियर में अगर हम देखने जाए तो प्रॉपर आई कांटेक्ट नहीं होगा, उसका जो वॉइस है वो एकदम स्लो होगा, स्मूथ होगा और उसके बिहेवियर में नर्वसनेस हमें दिखाई देती है। उसके बाद है सेकंड अग्रेसिव असर्टिवनेस। देखने जाए तो पैसिव असर्टिवनेस की ऑपोजिट साइड है। इसमें क्या करता है कि इंसान खुद की फीलिंग है, खुद के थॉट है या फिर खुद की जो बिलीफ है उसको एक्सप्रेस तो कर देता है, बट वो ऑनेस्टली नहीं करता है। वहाँ पे वो इनअप्रोप्रिएट तरीके से जो भी फीलिंग है वो बताएगा, या फिर हो सकता है कि उसके जो फीलिंग एक्सप्रेस कर रहा है अगर सामने वाला नहीं सुन रहा है तो वहाँ पे वायोलेंट भी हो सकता है। तो ये अग्रेसिव असर्टिवनेस में आता है। और अग्रेसिव असर्टिवनेस में एक अजम्पशन होता है कि जो मैं बोल रहा हूँ वही सही है, आप जो उसके बारे में बिलीव कर रहे हो वो आप गलत हो, आप स्टूपिड हो, या फिर उसके जो ओपिनियन है उस पर आपको बिलीव करना पड़ेगा। और वो ये सोचता है कि जो मैं बोल रहा हूँ वही इम्पोर्टेंट है, आप जो सोच रहे हो वो इम्पोर्टेंट नहीं है। तो इस तरह से वो सोचते हैं। और अगर हम उसकी बॉडी लैंग्वेज देखें तो वो जब आई कांटेक्ट करेंगे तो एकदम स्टेयरिंग टाइप का होगा, उनका बातचीत के दौरान टोन बहुत हाई होगा, मतलब ऊंची आवाज़ से बातचीत करेंगे, अग्रेसिव तरीके से गेस्चर करेंगे बात करते दौरान। गेस्चरिंग मतलब छोटी छोटी बात पे ऐसे फिंगर आउट करके बातचीत करेंगे आपसे कि ये वो इस तरह से। तो सामने वाले की जो बिलीफ है या फिर जो उसके इमोशन है या फिर थॉट है तो वहाँ पे वो उसको रिस्पेक्ट नहीं दे रहा है। तो इस टाइप की असर्टिवनेस को अग्रेसिव असर्टिवनेस से पहचाना जाता है। उसके बाद हम जाते हैं असर्टिवनेस टेक्निक के ऊपर। फर्स्ट टेक्निक है ब्रोकन रिकॉर्ड। ब्रोकन रिकॉर्ड मतलब जो अभी तक आपकी पैटर्न थी या फिर आपका जो एक मेथड था कि चलो आपको कुछ चाहिए, अगर किसी ने एक बार में मना कर दिया तो आप वहाँ से चले जाते थे, दोबारा उसके सामने कुछ पूछते नहीं थे। तो अभी इसमें क्या होता है कि आपको दोबारा पूछना है और उसी तरह पूछना है कि सामने वाले के जो इमोशन है उसकी भी हमें रिस्पेक्ट करनी है। जैसे कि अगर आप जॉब पे जा रहे हो, जॉब पे से छुट्टी चाहिए आपको, तो हर बार आप क्या करते थे, एक ही बार जाते थे। अगर आपके सुपरवाइज़र ने मना बोल दिया तो आप दोबारा जाते नहीं थे। तो यहाँ पे क्या करना है कि दोबारा आपको जाना है कि सर मुझे थोड़ा इमरजेंसी है, और उसके पीछे का आपको रीज़न भी थोड़ा डिस्क्राइब करना है, ताकि ये स्किल आप धीरे धीरे डेवलप करोगे तो हो सकता है कि आपको वहाँ से सुपरवाइज़र परमिशन दे दे। अगर परमिशन नहीं देती तो जैसे हमने देखा कि पैसिव असर्टिवनेस में कि अगर उन्होंने मना बोल दिया तो फिर आप क्या करते हो, घर जाके खुद को ब्लेम करना स्टार्ट कर देते हो। उसके बाद है फॉगिंग, उसके बाद है negative assertion, negative inquiry, free information, self disclosure and workable compromise. तो ये असर्टिवनेस की टेक्निक है जो आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद अगर हम देखें तो एक बिहेवियर टेक्निक में अवर्जन थेरापी। अवर्जन थेरापी एक बिहेवियर की ऐसी टेक्निक है जहाँ पे जो पेशेंट या क्लाइंट है उसके जो अनडिजायरेबल हैबिट है उसको कम करने के लिए उस अनडिजायरेबल बिहेवियर के साथ उसके साथ एक अनप्लेजेंट इफेक्ट प्रेजेंट करते हैं, जिसकी वजह से उसका जो मेल एडेप्टिव या फिर अनडिजायरेबल जो बिहेवियर है उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो धीरे धीरे कम हो। जैसे कि यहाँ पे अगर हम एग्जांपल लें, जैसे कि बच्चे की हैबिट है कि जब भी वो फ्री बैठता है तो थंब सकिंग करना स्टार्ट कर देता है, मतलब जब भी वो फ्री है तब अंगूठा मुंह में डालेगा। तो उस टाइम पे काफ़ी पेरेंट्स क्या करते हैं, जब भी वो अंगूठा चूसता है तब पेरेंट्स क्या करते हैं कि उस अंगूठे के ऊपर जैसे नमक लगा दिया या मिर्ची लगा दी, ताकि क्या करेगा जब भी वो अंगूठा मुंह में जाएगा तो कुछ अलग टेस्ट आएगा, तो उसकी वजह से वो अंगूठा तुरंत ही बाहर निकाल देगा। तो इस टाइप की जो टेक्निक हम यूज़ करते हैं तो उसको हम अवर्जन थेरापी बोलते हैं। तो ये तो सिर्फ बच्चे की बात हुई, अब एडल्ट में भी इस टेक्निक को यूज़ करते हैं। मीन्स अगर साइकोलॉजिकल तरीके से हम देखने जाए तो अवर्जन थेरापी मीन्स जो अनडिजायरेबल बिहेवियर है या फिर मेल एडेप्टिव बिहेवियर है उसको हमें कम करना है, तो उसके साथ हम उसको कुछ ऐसी स्टिमुलेशन प्रोवाइड करेंगे जिसकी वजह से उसकी जो अनडिजायरेबल बिहेवियर है वो अनकम्फर्ट फील करे, मतलब वो जब भी बिहेवियर करे तब उसको डिस्कम्फर्ट फील हो। अवर्जन थेरापी का मेन गोल ये है कि उसके जो इलीगल, इनएप्रोप्रिएट, डेंजरस या तो फिर डिमांडिंग जो बिहेवियर है उसको चेंज करना होता है। अवर्जन थेरापी में हम इसको दो तरीके से प्रोवाइड कर सकते हैं, एक overt behaviour and second covert behaviour. Overt behaviour means जो आप ऑब्जर्व कर सकते हो या फिर जो आप नोटिस कर सकते हो उस टाइप के मेल एडेप्टिव बिहेवियर को हम ओवर्ट बिहेवियर तरीके से जानते हैं। जैसे अभी हम लोगों ने जो डिस्कस किया कि बच्चा है वो फ्री टाइम में थंब सकिंग करता है, तो वो एक नोटिसेबल है, मतलब ऑब्जर्वेबल बिहेवियर है जिसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो।
और उसको जो भी मिसबिहेवियर है, मतलब जो भी अनडिजायरेबल बिहेवियर है, उसको जो डिस्कम्फर्ट फील करे, ऐसे कुछ स्टिमुलेशन प्रोवाइड करके आप उसके अनडिजायरेबल बिहेवियर को कम कर सकते हो। उसके बाद है कोवर्ट बिहेवियर। कोवर्ट बिहेवियर को वर्बल अवर्जन थेरापी से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो व्यक्ति है उसके जो अनडिजायरेबल बिहेवियर है उसके साथ एक इमेजिंग करवाना होता है कि वो जब भी बिहेवियर करने जाए तो उसमें से उसको एक डिस्कम्फर्ट या तो फिर अनप्लेजेंट उसके साथ स्टिमुलेशन प्रेजेंट किया जाता है। जैसे कि कोई व्यक्ति है जो उसको ओवर ईटिंग है, मतलब बहुत ज़्यादा खाता है ज़रूरत से ज़्यादा, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं कि उसके जो पसंद का फूड है उसके साथ हम उसको इमेजिंग करवाएंगे जो अनप्लेजेंट स्टिमुलस है। जैसे कि उसका फेवरेट फूड है पिज़्ज़ा, तो हम वहाँ पे उस व्यक्ति को इमेजिंग करवाएंगे कि देखो अगर ये पिज़्ज़ा है उसमें कीड़े हैं या तो फिर उस पर बिल्ली ने यूरिन कर दी, तो उस पेशेंट को जब ये इमेजिंग करेगा तो उस फूड के प्रति उसको थोड़ा अवर्जन होगा। अवर्जन मतलब उसकी जो फ्रीक्वेंसी है, मतलब वो खाने की या फिर जो पिज़्ज़ा ऑर्डर करने की, तो उसमें धीरे धीरे वो फ्रीक्वेंसी कम होती जाएगी। तो ये एक अवर्जन थेरापी है जो बिहेवियरल टेक्निक है। इसके अलावा भी और भी बिहेवियरल टेक्निक है, social skill training, time out, जो अलग अलग बिहेवियरल प्रॉब्लम पे यूज़ होती है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को आज का जो टॉपिक था Behavior Therapy वो समझ आया होगा। धन्यवाद।